जै मातादी दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज मैं आपको बताने जारी हूँ एक ऐसा सिद्ध किया हुआ मंत्र जो आपके पार्टनर को आपकी जिन्दगी में खीच कर ले आएगा किसी से बहुत जादा प्यार करते हैं या चाहते हैं उसे और उसके साथ पूरी जिन्दगी बताना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखें आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा मंत्र जो की इतना ज़ादा कारगर है कि वो तुरंत काम करता है और आपकी जिन्दगी में आ रही परिशानियों को दूर करने में भी आपकी मदद करता है दोस्तों इस मंत्र को करने से पहले आप एक बात अपनी ध्यान से सुन लें कि ये कभी भी किसी विवाहित पुरुष या विवाहित इस्त्री को वश में करने के लिए नहीं है जिससे आप सच्चा प्यार करते हैं और अगर उसकी शादी नहीं हुई है और वो आपसे प्यार करती हैं तो आप इस उपाय को कर सकते हैं या फिर आप किसी से एक तरफा प्यार करते हैं और जो लड़की है उनकी शादी नहीं हुई है आप उनसे प्यार करते हैं उनकी साथ जिन्दगी बिताना चाहते हैं शादी करना चाहते हैं तभी आप इस उपाय को करें इसमें एक ऐसा मंत्र है दोस्तों कि अगर आपने उसे सिद्ध कर लिया तो आप जब भी चाहेंगे तब ही आप अपने पाटनर को अपने वश промें कर लेंगे जो भी आप कहेंगे उससे करने के लिई वो राजी हो चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो कोई भी इस उपाय को कर सकता है दोस्तों एक बात आपको याद करतनी है कि इसे आप महीने की किसी भी दिन कर सकते हैं इस में कि आपको इसे किस तरह से करना है दोस्तों तो सबसे पहले इस मंत्र का उचारण आपको 1008 बार करना है शांती से एक जगे बैठ जाए पूरब दुशा की तरफ मुख कर ले और उसके बाद 1008 बार ये मंत्र बोले मंत्र है ओम नमो भगवती रुद्राणी चामुंडानी अमुक मम वश्यम कुरू कुरू स्वाहा इस मंत्र को दोस्तों आपको एक हजार आठ बार बोलना है अमुक की जगे पर आपको बोलना है अपनी प्रेमी का या फिर आपके प्रेमी का नाम और उसके बाद आपको इस मंत्र को एक हजार आठ बार बोलकर छूर देना है वहां से उठ जाना है अब आपको दूसरा काम क्या करना है एक दिन आपने इसक का अपने दिमाग में सोचना है उनके बारे में सिर्फ और सिर्फ उन्हीं के बारे में सोचते हुए आपको फिर 108 बार बोलना है अगले दिन जहां पर भी आपके प्रेमी या प्रेमिका का घर हो वहां से गुजरते समय आपको मंत्र बोलते हुए वहां से कूक देना है और उस 2008 बार दूसरे दिन आपने 108 बार किया आपने घर में बैठकर फिर बाकी के पांच दिन आपको अपने प्रेमी या प्रेमिका के घर के पास जिस तरफ उनका घर बना हुआ है उस तरफ देखते हुए मंतर का उचारण करके फूख देना है दोस्तों इस तरह से मंतर सिद्ध हो जाता है और आपके मन की जो इच्छा है वो पूरी हो जाती है तो जो भी प्रेमी है प्रेमिकाएं है जो किसी को अपने वश में करना चाहते हैं वह निराश ना हो इस मंतर के द्वारा आप उन्हें अपने वश में कर पाएंगे दोस्तों अगर आपको कुछ और परिशानी कुछ और समस्या है तो आप हमारे नंबर पर हमें कॉल भी कर सकते हैं हमारा नंबर आपको वीडियो के टाइटल में बिल जाएगा उस नंबर पर कॉल करके आप हमसे बात कर सकते हैं दोस्तों एक बात की आप लोगों से पूरी तरह से मैं आपको चीताब मी देना चाहूंगी कि जो कमेंट सेक्शन में नंबर लिखे रहते हैं उन नंबर पर कॉल बिल्कुल ना करें वो फेक लोग होते हैं और उनको कॉल करने से आपका नुकसान हो सकता है तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में